Good evening all of you. जैसा कि मैंने आपको बोला था कि मैं फर्स्ट चैप्टर के जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उस पॉइंट के बारे में एक लेक्चर वीडियो मैं आपको बना के दूंगी, तो आज ये वीडियो, अ, उसी के बारे में है। सबसे पहले कुछ बहुत ही बेसिक और जनरल चीज़ मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि बायोलॉजी, चूँकि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो तो बायोलॉजी का मतलब क्या होता है। बायो का मतलब होता है जीवन और लोगस का मतलब होता है अध्ययन, ठीक है। तो जीवन का अध्ययन ही बायोलॉजी कहलाता है। अरस्तु, अरस्तु को क्या बोला जाता है? Father of biology. क्यों बोला जाता है? सर्वप्रथम पौधों एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों के विषय में अपने विचार प्रकट किए थे इन्होंने, ठीक है। और इनको फादर ऑफ जूलॉजी भी बोला जाता है। यहाँ एक क्वेश्चन ये उठ-, उठता है कि, अ, फादर ऑफ बॉटनी किसे बोला जाता है या वनस्पति विज्ञान का जनक किसे बोला जाता है? तो आप सभी को पता होना चाहिए कि थियोफ्रास्टस को बोला जाता है, ठीक। अब बात करते हैं कि जो फर्स्ट जो आपका चैप्टर है उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सबसे पहला, लाइफ स्पैन क्या है? It is time duration between birth and natural death of an organism. मैं अब किसी भी लाइन को इलेबोरेट नहीं करने वाली हूँ, I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे अलग-अलग Organisms के लाइफ स्पैन के बारे में लिखा हुआ है। Reproduction का मतलब क्या होता है? री का मतलब होता है अगेन एंड प्रोडक्शन का मतलब होता है टू फॉर्म। एसेक्सुअल Reproduction की क्या डेफिनेशन होती है कि morphologically and genetically similar to its parents. Asexual Reproduction के बाद जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं? मार्फोलॉजिकली और जेनेटिकली सिमिलर होते हैं अपने पेरेंट्स के, उनको हम क्लोन्स भी कहते हैं, जो बच्चे एसेक्सुअल Reproduction से उत्पन्न होते हैं। एसेक्सुअल Reproduction में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है और इसमें no recombination and crossing over take place, मैंने इसमें रिकॉम्बिनेशन और क्रॉसिंग ओवर की घटना नहीं होती है। यहाँ पे नीचे कुछ एसेक्सुअल Reproduction के एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा बाइनरी फिजन किसमें होता है? अमीबा में होता है। इसके अलावा अमीबा में एंसेस्टेशन एंड स्पोरुलेशन भी होता है। आ, मैं आपसे ये बोलना चाहती हूँ कि एंसेस्टेशन एंड स्पोरुलेशन क्या है, इसके बारे में एक, अ, छोटा सा नोट आप व्हाट्सएप में लिख के डालना, ठीक है। बाइनरी फिजन ये पैरामीशियम में भी पाया जाता है, बडिंग ईस्ट हाइड्रा में पाया जाता है, ठीक है। हाइड्रा में फ्रेगमेंटेशन के द्वारा भी ये सेक्सुअल Reproduction होता है। जू स्पोर्स क्लैमाइडो, अ, मोनास में पाया जाता है। जू स्पोर्स क्या होते हैं प्लीज़ ये भी मुझको बताना। कोनिडिया, कोनिडिया द्वारा एसेक्सुअल Reproduction पेनिसिलियम में पाया जाता है और जिम्यूज के द्वारा एसेक्सुअल Reproduction स्पॉन्जेस में पाए जाते हैं।
अब यहाँ पे कुछ वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स बनते हैं, जैसे आइज़ बनती हैं पोटैटो में, राइजोम होते हैं जिंजर और बनाना में, बल्बिल होता है अगेव में, लीफ बड होता है ब्रायोफाइलम में। ऑफसेट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऑफसेट। ऑफसेट का साइंटिफिक नाम क्या है? आइकॉर्निया क्रैसिपस, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन इसके बारे में भी आप ज़रूर लिखना कि बंगाल का आतंक किसे कहते हैं, टेरर ऑफ बंगाल क्या है, और उसके बारे में एक छोटा सा नोट आप लोग लिख के ज़रूर डालना। अब बात करते हैं कि सेक्सुअल Reproduction क्या होता है। सेक्सुअल Reproduction में genetic recombination and variation occur for the evolution, मतलब जो सेक्सुअल Reproduction उसमें क्या होता है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन एंड वेरिएशन उसमें अकर करता है। अगर मैं बात करूँ तो कुछ एग्जाम्पल्स, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल एनसीईआरटी में मेंशन है, वो क्या है कि बैम्बूसा टुल्डा, ये क्या है, इंडियन टिम्बर बैम्बू है। अच्छा, बैम्बू क्या है, मतलब बाँस क्या होते हैं, मैंने आपको बताया था कि ये झाड़ी होती है या ये घास होती है या ये वृक्ष पेड़ होते हैं, क्या है ये, ये भी आप मुझे व्हाट्सएप पे बताना। तो अभी तक मैंने तीन क्वेश्चंस आपसे पूछा है, ठीक है। वेरी लॉन्ग, इसका जो वेजिटेटिव फेस होता है वेरी लॉन्ग होता है, जिसको कि हम जुवेनाइल फेस बोलते हैं, और इसमें पा-, पचास से सौ साल में इसमें फ्लावर्स आते हैं। फ्लावर्स आने के बाद क्या होता है, इनकी डेथ हो जाती है। नीला कुरंजी, स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना, और ये बारह सालों में इसमें क्या करते हैं, फ्लावरिंग इसमें शो होती है। तो स्ट्रोबिलस, स्ट्रोबिलेंथस कुंथियाना के जो फ्लावर्स है वो अभी नेक्स्ट टाइम कब उनकी फ्लावरिंग देखी जाएगी, इसको भी आप कमेंट करके व्हाट्सएप में लिखना। ये एक तरह से आपका टेस्ट वीडियो भी आप बोल सकते हो कि मैं एक एक लाइन से एक एक क्वेश्चन भी आपसे पूछती जा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप कि मुझे उसका रिस्पॉन्स ज़रूर मिलेगा। ठीक, अब सेक्सुअल Reproduction में कुछ इवेंट्स होते हैं। क्या इवेंट्स होते हैं? तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट हैं, जिसमें पहला है pre fertilization event. Pre fertilization event में क्या होता है? Formation of gamete and transport of gamete to the site of fusion. Fertilization event में क्या होता है? इसमें क्या होता है? Fusion of male and female gamete is called fertilization. अच्छा, अगर बात करें ह्यूमन बीइंग में, तो ह्यूमन बीइंग में फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है? तो ह्यूमन बीइंग में फर्टिलाइजेशन होता है इस्थेमिक एंड एम्पुलरी जंक्शन में, ठीक है। फिर पार्थेनोजेनेसिस, पार्थेनोजेनेसिस की प्रक्रिया किसे कहते हैं? Female gamete develop and divide itself to form new individual. यह honey bees, rotifers, some lizard and turkey birds में ये प्रक्रिया पाई जाती है, मतलब देखने को मिलती है। पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट क्या होता है? इसमें जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। एम्ब्रियोजेनेसिस, एम्ब्रियोजेनेसिस क्या होता है? Development of zygote by with the help of cell division and cell differentiation. एक चीज़ और, सेल्स डिवीजन और सेल डिफ्रेंशिएशन में क्या डिफरेंस है, ये भी आप मुझे कमेंट करके व्हाट्सएप में लिख के बताओगे। और लास्टली कुछ क्रोमोसोम्स के नंबर आपको याद रखने हैं, क्योंकि फ्रूट फ्लाई जो ड्रोसोफिला है इसके बारे में आपको आगे जेनेटिक्स चैप्टर में पढ़ना है। तो फ्रूट फ्लाई में नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने होते हैं, तो एट नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। और फ्लाई मैन मतलब मॉर्गन जो है उनको फ्लाई मैन ऑफ जेनेटिक्स बोला जाता है। पता है क्यों? क्योंकि उन्होंने ना ड्रोसोफिला पे बहुत ज़्यादा उन्होंने अपना रिसर्च वर्क किया था, जो कि आपको भी पढ़ने को भी मिलेगा। तो फ्रूट फ्लाई का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? वो है ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर। देखो मैंने यहाँ पे गलती की है ना, मैंने यहाँ पे अंडरलाइन नहीं किया है। ये अंडरलाइन करने का सिस्टम जो है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था ये भी आपको बताना है। उसके बाद है ऑफियोग्लॉसम। ऑफियोग्लॉसम एक फर्न है जिसमें कि सबसे ज़्यादा मात्रा में क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, कितना? 1260। बटरफ्लाई में जो क्रोमोसोम होते हैं, मतलब जो तितलियां होती हैं, उसमें कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो 380 नंबर ऑफ क्रोमोसोम पाए जाते हैं। आप एक अपनी कॉपी लेना, उसमें जितने भी क्वेश्चन मैंने पूछे रफ कॉपी लेना, और उसमें इन क्वेश्चंस के आंसर जो भी मैंने आपसे क्वेश्चंस को पूछे हैं वो ज़रूर आप लिख के मुझे भेजना। Thank you. और कल हम एक न्यू चैप्टर अब स्टार्ट करने वाले हैं। साथ ही साथ में एन सी ई आर टी से अभ्यास जो उसका, अ, मतलब अभ्यास जो उसका प्रश्न है एक्सरसाइज क्वेश्चन में, अगर उसमें कुछ भी आपको डाउट है तो वो डाउट भी आप डालना, ताकि, अ, मैं उसका, अ, मैं उसके, मैं उसका जवाब आपको दे पाऊँ। ठीक है, तो अच्छे से रहना। Thank you.